प्राइवेट स्कूलों के द्वारा निःशुल्क प्रवेशित छात्रों की जो फीस का ब्यौरा है, इसे ऑनलाइन नोडल को प्रेषित किया जाता है। जो फ़ीस प्रतिपूर्ति का प्रपोजल है, वो नोडल को प्राइवेट स्कूल प्रेषित करते हैं। अब नोडल को जो प्रपोजल है, जो कि प्राइवेट स्कूलों के द्वारा इन्हें प्रेषित किया गया है, इस प्रपोजल को DPC को फॉरवर्ड करना होता है नोडल के द्वारा। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि नोडल को जो फ़ीस प्रतिपूर्ति का प्रपोजल प्राप्त हुआ है, इस प्रपोजल को DPC को कैसे फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आरटीई पोर्टल ओपन करना होगा। तो इसके लिए किसी भी ब्राउजर को ओपन करें और ब्राउजर के एड्रेस बार में आपको टाइप करना है R T E portal dot M P dot G O V dot in. इतना टाइप करके इसे सर्च कर लें। सर्च करते ही हम आरटीई पोर्टल के होम पेज पर आ जाएंगे। अब इसमें आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए एजुकेशन पोर्टल का जो भी आपका पासवर्ड हो, वो पासवर्ड इसमें आपको फिल करना है। अलग से कोई पासवर्ड की इसमें आवश्यकता नहीं है। लॉगिन करने के लिए राइट कॉर्नर पर जो लॉगिन का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करें और जो लॉगिन का ऑप्शन आएगा इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे, हम आरटीई पोर्टल के लॉगिन पेज पर आ जाएंगे, जहां आपको अपना यूनिक आईडी यूजर नेम में फिल करना है और इसके बाद एजुकेशन पोर्टल का जो भी आपका पासवर्ड हो, वो पासवर्ड आप इसमें फिल कर दें और कैप्चा कोड फिल करके सिंपली लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे, हम आरटीई पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ पर चूंकि थोड़े ऑप्शन चेंज हैं, पहले जो कार्य है वो एजुकेशन पोर्टल के माध्यम से किया जाता था, लेकिन अब फीस प्रतिपूर्ति के सभी कार्य आरटीई पोर्टल से होने लगे हैं। अब प्रपोजल सेंड करने के लिए सिंपली जो आरटी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर कर्सर लेकर जाएं और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, शुल्क प्रतिपूर्ति एवं भुगतान प्रबंधन। सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप देखेंगे कि यहाँ पर तीन ऑप्शन आए हुए हैं। अब इसमें जो सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है, फीस प्रतिपूर्ति प्रस्ताव, इस ऑप्शन पर जैसे ही हमने कर्सर लेकर गए तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आ चुके हैं, जिसमें आपको कितने प्रपोजल प्राप्त हुए हैं वो सेकंड ऑप्शन से आप चेक कर सकते हैं। स्कूल द्वारा अग्रेषित प्रस्ताव देखें, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। अब जैसे ही हमने क्लिक किया तो यहाँ से आपको एकेडमिक ईयर सेलेक्ट करना है। आप एकेडमिक ईयर सेलेक्ट कर लें और यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं कि किस स्कूल का प्रस्ताव आपके पास में आया हुआ है। जैसे हमने एकेडमिक ईयर सेलेक्ट किया और हम सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे हमने सर्च पर क्लिक किया तो जितने स्कूलों के प्रस्ताव हमारे पास में प्रेषित हुए हैं वो सभी स्कूलों के नाम यहाँ पर आ जाएंगे। अब इसे हमें DPC को फॉरवर्ड करना है। तो DPC को फॉरवर्ड करने के लिए इसके कुछ स्टेप्स होती हैं। सबसे पहले संबंधित शाला में निःशुल्क प्रवेशित छात्रों की जो सूची है, इसे आपको चेक करना होगा संबंधित एकेडमिक ईयर के लिए। तो यहाँ पर जो आइकॉन दिखाई दे रहा है जिसमें संख्या लिखी हुई है, सिंपली इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो समस्त छात्रों के नाम यहाँ पर आ जाएंगे जो कि निःशुल्क प्रवेशित छात्र हैं और उनकी सारी डिटेल आ जाएगी।
अब जो नोडल है वो प्राइवेट स्कूल में जाएं और पहले इसकी जांच अच्छे से कर लें कि संबंधित छात्र शाला में है या नहीं है। साथ ही इनकी जो अटेंडेंस वगैरह है वो सभी कुछ आप चेक कर सकते हैं। और प्राइवेट स्कूलों के द्वारा जो जानकारी फिल की गई है यदि वो सही है तब एक्सेप्ट के नीचे जो चेक बॉक्स है इस पर आपको टिक कर देना है और यदि जानकारी गलत है तब आप इसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं। रिजेक्ट करने के लिए जो सेकंड चेक बॉक्स है इस पर टिक करें और इसका रीज़न आपको देना पड़ेगा कि किस कारण से आप इसे रिजेक्ट कर रहे हैं। तो सभी छात्रों की जो जानकारी है इसे चेक करके आप एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हैं। अब एक्सेप्ट और रिजेक्ट कर देने के उपरांत simply register detail of students इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो स्क्रीन पर एक मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा सक्सेस का, जिसमें लिखा रहेगा कि now you will be able to forward DPC. अब आपको DPC को फॉरवर्ड करना है। तो DPC को फॉरवर्ड करने के लिए फिर से आपको जो सेकंड ऑप्शन है इस पर क्लिक करके इस एकेडमिक ईयर वाले ऑप्शन पर आ जाना है और सर्च पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हमने सर्च पर क्लिक किया तो यहाँ पर आप सेकंड ऑप्शन देखेंगे स्टूडेंट एक्सेप्ट, आपने कितने स्टूडेंट को एक्सेप्ट किया है उनकी संख्या आ गई है और रिजेक्ट जितने छात्रों को आप करेंगे उनकी संख्या भी यहाँ पर दी रहेगी। अब आपको जो प्रपोजल है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं जो स्कूलों के द्वारा प्रेषित किया गया है। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप उनका प्रपोजल देख सकते हैं। जैसे हमने क्लिक किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो स्कूलों के द्वारा प्रेषित प्रपोजल है वो दिया गया है। आप इसे चेक कर लें, जिसमें संस्था का घोषणा पत्र और अन्य जो जानकारी है छात्र से संबंधित वो सभी डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब इसमें जो अगला ऑप्शन आता है वो फीस स्ट्रक्चर को डाउनलोड करने का ऑप्शन आता है। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप संबंधित शाला का जो फीस स्ट्रक्चर है इसे चेक कर सकते हैं। जैसे हमने डाउनलोड किया तो आप देख सकते हैं कि पर्टिकुलर क्लास में कितनी फीस संबंधित शाला के द्वारा ली जा रही है। अब इसमें आपको ध्यान रखना है कि केवल ट्यूशन फीस इसमें फ़ीस प्रतिपूर्ति में शालाओं को प्राप्त होती है, तो कितनी ट्यूशन फीस है वो डिटेल आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके पश्चात इसमें आप देखेंगे कि लॉक फीस का एक ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको संबंधित शाला की जो फीस है इसे लॉक करना होगा। तो लॉक करने से पहले आप चेक कर लें कि संबंधित शाला के द्वारा जो डिटेल इसमें भरी गई है वो सही है कि नहीं। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लास वाइज जो फीस है वो दी गई है। अब आपको इस बॉक्स में फीस फिल करना है कि संबंधित शाला के द्वारा इतनी ही फीस ली जा रही है या नहीं। यदि कम ली जा रही है तब आप यहाँ पर कम एंट्री कर सकते हैं। अब संबंधित शाला में जो भी फीस ली जा रही हो वो फीस आप यहाँ पर फिल कर दें। अब यदि यहाँ पर जो फीस है वो कम या ज़्यादा ली जा रही है तब आपने यहाँ पर एंट्री किया और इसकी जो डिटेल है वो रिमार्क में आपको फिल करना होगा। इस प्रकार सभी कक्षाओं की जो फीस है शालेय अभिलेख के अनुसार चेक कर लेने के उपरांत आपको यहाँ पर फिल करना है और फिल कर देने के उपरांत lock fees structure of school इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें।
जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके द्वारा जो फीस है संबंधित शाला की वो वेरीफाई हो जाएगी और लॉक हो जाएगी। अब इसमें अंतिम स्टेप आती है कि प्रपोजल को DPC को फॉरवर्ड करना है। तो इसके लिए फिर से एकेडमिक ईयर सेलेक्ट कर लें और सर्च कर लें। सर्च करने के उपरांत फिर से वही ऑप्शन आएंगे जिसमें अंतिम ऑप्शन पर क्लिक करके हम जो अपना प्रपोजल है संबंधित शाला का वो DPC को फॉरवर्ड करेंगे। तो हमने एकेडमिक ईयर यहाँ से सेलेक्ट किया और इसके उपरांत आप देखेंगे कि लास्ट में ऑप्शन दिया है forward to DPC. सिंपली इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप मैसेज आएगा कि are you sure that you want to lock and forward the proposal to DPC and get OTP on your registered mobile number. जैसे हम ओके करेंगे तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और हमारा प्रपोजल जो है वो DPC को सेंड होगा। जैसे आप देख सकते हैं कि एक पॉपअप जो विंडो है वो ओपन हुई है, जहां छह अंकों का जो ओटीपी है वो हमें फिल करना है और फिल करने के उपरांत प्रपोजल forword to DPC इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हमने ओटीपी फिल कर दिया है, अब प्रपोजल forword to DPC इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक सक्सेस का मैसेज आ जाएगा और जिसमें लिखा रहेगा proposal has been forward to DPC, अर्थात आपका जो प्रपोजल है संबंधित शाला का वो DPC को फॉरवर्ड हो चुका है, जिसे आप चेक भी कर सकते हैं। अब इसे हमें ओके कर देना है। अब यदि हमें चेक करना हो तो फिर से जो फ़ीस प्रतिपूर्ति प्रस्ताव का ऑप्शन है इस पर हम कर्सर लेकर जाएंगे और इसमें जो तीसरा ऑप्शन है DPC को अग्रेषित प्रस्ताव देखें, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के उपरांत किस एकेडमिक ईयर का प्रपोजल आप चेक करना चाह रहे हैं वो एकेडमिक ईयर सेलेक्ट करें और सर्च पर क्लिक कर दें। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपने जो प्रपोजल सेंड किया है वो आ जाएगा। अब प्रपोजल की जो हार्ड कॉपी है इसे भी आपको जमा करना होगा। इसके लिए लास्ट में दो प्रिंट के ऑप्शन दिए गए हैं, इन पर क्लिक करके आप प्रपोजल डाउनलोड कर सकते हैं और इनका प्रिंट ले सकते हैं। प्रिंट लेने के उपरांत इसमें आप अपने हस्ताक्षर करें और इसे आप अपने DPC कार्यालय में प्रेषित कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि हस्ताक्षर के लिए इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, तो जो भी नोडल हैं वो अपने हस्ताक्षर करके इसे वेरीफाई करें और संबंधित वरिष्ठ कार्यालय में इसे प्रेषित कर दें। इस प्रकार जो RTE फीस प्रतिपूर्ति का प्रपोजल है इसे हम DPC को फॉरवर्ड कर सकते हैं। आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।